हेलो एवरिवान वी आ डूइंग प्रिंस्पल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन और तो उससे डिलेटेड आज एक और डिफरेंट टाइप का कॉस्टन करते हैं जो डिलेटेड होगा किससे इन इक्वेलिटी से कल हमने किससे डिलेटेड कॉस्टन किया था और प्रिंस्पल युलेटेड एक्स्पोनेंगस से उससे पहले एक्वेशन से डिलेटेड कॉस्टन किया था आज करते हैं इन इक्वेलिटी को कैसे प्रूव करते हैं पूश्चन लीआ मैंने प्रूव डाट 1 प्लस 2 प्लस 3 अप 2n is smaller than 1 by 8 1 by 8 2N plus 1 का whole square where N belongs to natural number ओके हमें प्रूफ करना है कि ये inequality N natural number के लिए true है तो इसमें step वही follow होंगे हमारे पहले वाले सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको PN के equal लिख लिख लेते हैं PN PN के equal इसको लिखा हमने तो हमें मिला 1 plus 2 plus 3 up to N smaller than 1 by 8 2N plus 1 का whole square अब चेक करते हैं क्या ये P1 के लिए true है तो for P1 LHS क्या हो जाएगे आपकी एक term P1 मतलब 1 term तो 1 हो गई RHS हो गई आपकी 1 by 8 multiplied 3 का square मतलब 9 by 8 simply you can see here LHS is smaller than RHS RHS की value LHS से जादा है therefore P1 is true हम कह सकते हैं कि P1 क्या है true है अगर P1 true है तो P1 को true मान लेते हैं assume P1 1 plus 2 plus 3 plus k smaller than 1 by 8 2 k plus 1 का whole square 2 k plus 1 का whole square is true ठीके हमने इसको assume कर लिया कि ये true है ठीके now now to prove now we have to prove P K plus 1 P K plus 1 is true तो P K plus 1 क्या होगा 1 plus 2 plus 3 plus क्या हाँ जाएगा ये K plus 1 smaller than 1 by 8 और यहाँ हो जाएगा 2 K की ज़िएगे क्या होगा K plus 1 तो ये हो जाएगा 2 K plus 2 और 2 plus 1 3 तो ये पूरा हो जाएगा 2 K plus 3 का whole square 2 K plus 3 का whole square is true क्या करना है हमें इसको true prove करना है 2 prove कि ये true है तो इसको मैं start करेंगे कहां से अपना assumption पार्ट से ये होगे हमारा equation number 1 तो equation number 1 को लेता हूँ मैं from क्योंकि equation 1 को हमने क्या मन लिया है कि ये true है from equation 1 1 plus 2 plus 3 plus K smaller than 1 by 8 2 K plus 1 का whole square is true ये true है 1 से तो मैं अगर दोनों तरफ क्या add कर दू K plus 1 दोनों तरफ मैं इधर भी K plus 1 add करता हूँ इधर भी करता हूँ तो अभी ये true रहेगा add K plus 1 तो ये हो जाएगा भाई 1 plus 2 plus 3 plus K plus K plus 1 smaller than 1 by 8 ठीक है इसको open कर दिया मैंने तो 4K square plus 4K plus 1 ठीक है plus K plus 1 ओके true रहेगा ये भी तो अब ये हो गई आपकी value 1 by 8 यहां से मिला मुझे 4K square 4K square plus 4K अब 8 को ले दिया मैंने LCM PLUS 1 PLUS 8K PLUS 8 OK 8K and 4K क्या हो जाएगा आपका 12K smaller than 4K square PLUS 12K PLUS 9 divided by 8 OK उपर देखिए क्या है ये square है किसका ये square है 2K PLUS 3 का ठीक है तो smaller than 1 by 8 2K PLUS 3 का whole square is true ये क्यों true होगा क्योंकि ये हम assumption part से इसको लेके चलें equation number 1 से जो already हमने true assume की हुई है OK तो हम कह सकते हैं कि PK PLUS 1 is true therefore we can say ये क्या होगी आपकी PK PLUS 1 therefore we can say PK PLUS 1 is true and we also write it from PMI that PN is true for N belongs to next number OK तो इस तरीके से हम किसी भी inequality को solve करेंगे ठीके मोस्ट प्रेक्टिस में क्या होगा कि आप assumption part से start करें और PK PLUS 1 को true prove कर दें OK Bye Bye See you next video में तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज like, share and subscribe my channel OK Bye Bye OK Bye Bye अगर आपको